दोस्तों excel में जब डेटा को match कराने की बारी आती है तो हम में से बहुत से ज़्यादा लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि ये मुझे कैसा काम मिल गया और अपना घंटों टाइम वेस्ट कर देते हैं डेटा को match कराने में। One by one manually match कराते हैं और बहुत से ज़्यादा लोग क्या करते हैं, match तो करा लेते हैं डेटा, लेकिन अपना काफ़ी घंटों टाइम वेस्ट भी कर देते हैं उसमें। तो इन सारे का सोल्यूशन हम आपको इस video में प्रोवाइड कर देने वाले हैं। हमने मल्टीपल टाइप से डेटा को match कराया है, मल्टीपल एग्जाम्पल लिया है। अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया तो किसी भी टाइप का डेटा हो आप खुद से match करा पाएंगे सिर्फ 2 मिनट में और आपका काफ़ी टाइम सेव होने वाला है। तो आइए वीडियो को टाइम वेस्ट ना करते हुए आरंभ करते हैं। दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ आपको basic Excel, advance Excel, Microsoft Office, Power BI, Power Query, VBA, Mac Pro काफ़ी कुछ सिखाया जाता है, वो भी डीपली एक्सप्लेन किया जाता है, है ना। आइए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरे पास एक एग्जाम्पल वन यानी सीट वन में एक डेटा है। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ डेटा मेरे पास कितना है, 228 डेटा है, ठीक है। चलते हैं एग्जाम्पल वन की और एक और सीट टू में, है ना। तो इसमें आप देखेंगे तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ डेटा कितना है, आप देखेंगे 233 डेटा है। अब मुझे इनको match, इस डेटा को जो है मुझे match कराना है इस वाले सीट के डेटा से, ठीक है। अब ये डेटा आपका अलग workook में भी हो सकता है, तो सेम कॉन्सेप्ट और सेम टेक्निक्स आपको यूज़ करना है डेटा को match कराने के लिए। तो हमारी प्रॉब्लम क्या है, यहाँ मेरे पास 228 डेटा है और यहाँ पे मेरे पास 233 डेटा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपको सबसे पहला काम क्या करना है, जहाँ हमारा सबसे ज़्यादा डेटा है वहाँ पे आपको vlookup अप्लाई करना है। तो हमारा डेटा सबसे ज़्यादा कहाँ पे 233 है, यानी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे तो 228 है। तो हम क्या करेंगे, बस अपना कर्सर 233 वाले सीट में जाएंगे और यहाँ पे आपको अपना कर्सर रखना है। यहाँ पे आप लिखेंगे equal to V lookup, lookup value आपकी क्या हो जाएगी ये, क्योंकि vlookup हम तभी लगाएंगे जब हमारा दोनों सीट में एक फील्ड कॉमन होगा। तो हमारा क्या कॉमन है यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये जो हमारा जिप कोड है यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, है ना। तो मेरा यूनिक हो गया, यानी कॉमन फील्ड हमारा ये है, तो इसके अगेंस्ट में हम vlookup लगाएंगे, ठीक है। ये vlookup लगाने का कंडीशन है। तो हम vlookup हमने लिया, लुकअप वैल्यू हम इसको ले लेंगे, दिस कॉमा टेबल अरे। तो टेबल अरे हम क्या जाएंगे, जहां हमारा कम वाला डेटा है सीट वन में, है ना, एग्जाम्पल वन में। तो हम टेबल अरे यहाँ से पूरा सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये मेरा कौन सा कॉलम है आप देख रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, है ना। और पूरे को ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, कॉमा फाइव डाल देंगे, कॉमा सिक्स, आप वन भी डाल सकते हैं, चाहे टू भी डाल सकते हैं, थ्री भी, कुछ भी डाल सकते हैं कॉलम इंडेक्स नंबर में। क्यों बता, अभी मैं आपको बता दूंगा। ब्रैकेट बंद और इंटर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस वाले रेंज को फ्रीज कर देंगे, क्योंकि ये मेरा फिक्स रेंज है अरे का, क्योंकि अगर हम ड्रैग करेंगे तो क्या होगा, वन बाई वन हमारा सेल भी चेंज होता रहेगा। तो इसे हम एब्सोल्यूट रेफरेंस बना के फ्रीज कर देंगे, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, ड्रैग कर देंगे। तो मेरे पास देखिए आप सारी वैल्यू आ गई एक्सेप्ट इसके अलावा, ये आप देख रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक फिल्टर लगा लेंगे, यहाँ पे match ऐसे लिख लेंगे और यहाँ पे हम फिल्टर लगा लेंगे, डेटा टैब पे जाएंगे और यहाँ पे हम फिल्टर लगा लेंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे कौन सी वैल्यू, ये एन ए वाली वैल्यू सेलेक्ट कर लेंगे।
तो देखिए मेरे पास आ गया वन टू थ्री फोर फाइव, ये टोटल जो फाइव डेटा है मेरा कहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको जस्ट कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी कर लेंगे, पूरा का पूरा डेटा कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे आएंगे और नीचे में पेस्ट करना है तो आप नीचे में पेस्ट कर देंगे और इसका सीक्वेंस हम थोड़ा इसको ऐसे कर देंगे, ठीक है। तो ये मेरा कितना हो गया, 233 यहाँ भी हो गया। अब यहाँ फिल्टर हटा देते हैं और यहाँ भी देखेंगे 233 डेटा हो गया। अब हमारा क्या है, ये वैल्यू, तो अब देखिए वैल्यू भी यहाँ 6215 है और यहाँ भी हम सम लगा देंगे तो ये देखिए 6215, यानी ये डेटा जो मेरा है मैच कर गया। अब हमने यहाँ कॉलम इंडेक्स नंबर फाइव ही क्यों लिया था, क्योंकि फाइव अगर लेंगे तो जो हमारी ये वाली वैल्यू होगी, ये जो हमने फाइव कॉलम पे लिया है तो ये आ जाएगी अगर होगी तो, यानी ये ये वैल्यू मैंने लिया था वहाँ फाइव कॉलम इंडेक्स नंबर फाइव डाला था, यानी ये क्या करेगा, इस लुकअप वैल्यू को, ये वाली लुकअप वैल्यू को यहाँ पे देखेगा और इसके अगेंस्ट में ये रिजल्ट देगा अगर होगी तो। ये वाली लुकअप वैल्यू, ये वाली लुकअप वैल्यू अगर यहाँ पे होगी तो इसका रिजल्ट, ये कॉलम इंडेक्स नंबर फाइव का रिजल्ट यहाँ पे दे देगा, ठीक है। अगर हम वन भी लिखेंगे तो भी चलेगा, यानी अगर ये वैल्यू, यानी ये वाली वैल्यू अगर यहाँ पे होगी तो ये वाला अगर हम कॉलम इंडेक्स नंबर वन देंगे या टू भी देंगे तो ये वाली वैल्यू दे देगा। इसका मतलब हो जाएगा कि हाँ हमारे पास ये वैल्यू वहाँ पे अवेलेबल है, है ना। तो, तो हमें क्या आइडेंटिफाई करना था, कौन सी वैल्यू वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हमारा डेटा क्या था, कम था, है ना, कम था। वहाँ पे 228 हो रहा था, यहाँ पे 233 था, तो वहाँ पे कौन सी वैल्यू नहीं थी, तो यहाँ देखिए यहाँ पे हमारा ये एन एरर वाली वैल्यू नहीं थी। अब जैसे मान लीजिए मैंने कॉलम इंडेक्स नंबर, चलिए यहाँ पे वन है, मैं टू डाल देता हूँ, तो क्या होगा, जो वैल्यू वहाँ पे होगी, ये लुकअप वैल्यू वहाँ पे होगी, मेरा सीट वन में अगर यहाँ पे होगी तो नाम आ जाएगा दूसरे कॉलम का, जो नहीं होगी उसके साथ क्या आ जाएगा, एन ए एरर आ जाएगा, है ना, यहाँ पे दिस। तो इसको सेलेक्ट करके फिर क्या करेंगे, इस पूरे वैल्यू को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे यहाँ नीचे में, तो हमारा डेटा एग्जैक्ट मैच कर गया। तो ये हमारी थी पहले टाइप से डेटा को मैच कराने का। अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपके सामने आती है तो इस टाइप से आपको डेटा मैच कराना, अगर आप पास डेटा कम है, है ना, और दूसरे सीट में डेटा ज़्यादा है तो कहाँ vlookup लगाएंगे, जहाँ पे डेटा ज़्यादा है। तो इसी तरह अगर डेटा हमारा अलग अलग workook में है तो जिस workook में ज़्यादा डेटा है वहाँ पे vlookup अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा। अब चलिए हम दूसरे टाइप के एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। ये एग्जाम्पल वन मेरा हो गया। Practice File का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप मेरे साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल टू, इसमें क्या है, इसमें आप देखिए ये जो मेरा डेटा है यहाँ पे, ये टोटल डेटा मेरे पास कितना है, 233 डेटा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हम यहाँ व्यू पे जाके फ्रीज पेन कर लेंगे। इससे क्या होगा, मेरा ये जो नीचे जब मैं आऊँगा तो ये मेरी हेडिंग है हेडर वाली फ्रीज हो जाएगी, मुझे दिखेगी, है ना। तो आइडेंटिफाई कर पाएंगे तो ये जो हमारा फील्ड है किस चीज़ का है, सप्लायर नेम का फील्ड है, है ना।
तो ये मेरे पास जो डेटा है 233 है और वैल्यू कितनी है 6215। चलिए एग्जाम्पल टू में चलते हैं। अब मुझे इन दोनों को आपस में match कराना है, इस डेटा को match कराना है एग्जाम्पल टू के डेटा से, इस वाले सीट के डेटा से, ठीक है। तो हम क्या यहाँ पे देखेंगे आप, तो यहाँ भी मेरे पास आप देखिए 233 है, है ना, यहाँ भी मेरे पास कितना है 233 ही है टोटल डेटा, लेकिन यहाँ जो वैल्यू है 7707 है और यहाँ पे जो वैल्यू है 6215 वैल्यू है, है ना। तो हमारा क्या दिक्कत है यहाँ पे, वैल्यू हमारी कहीं पे हो सकता है मुझसे टाइप करने में मिस्टेक हो गया हो, है ना, क्योंकि डेटा तो मेरा सब कुछ सेम है। तो इस कंडीशन में इस टाइप की अगर आपके सामने प्रॉब्लम आती है तो आपको क्या करना, या तो आप यहाँ सीट वन यानी यहाँ पे भी vlookup लगा सकते हैं, इस एग्जाम्पल टू वाले में भी यहाँ पे भी vlookup लगा सकते हैं, या तो आप एग्जाम्पल टू कॉमा वाले में यहाँ पे भी vlookup लगा सकते हैं, दोनों में कहीं भी vlookup लगा सकते हैं इस कंडीशन में, है ना, अगर डेटा सेम हो और कोई फील्ड वैल्यू match करानी हो तो हम यहाँ पे vlookup लगाते हैं। हम लिखेंगे equal to V lookup, lookup value मैंने इसको लिया, कॉमा टेबल अरे, तो दूसरे वाले एग्जाम्पल टू कॉमा में जाएंगे सीट में, और यहाँ पे हम क्या सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से पूरे इसको सेलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों अगर आपको vlookup नहीं आता तो मैंने बेसिक टू एडवांस का वीडियो बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए और डीपली एक्सप्लेन किया है जिसमें काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो हम इसको पूरे को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या देंगे, क्योंकि हमें match क्या कराना है वैल्यू, तो कॉलम इंडेक्स नंबर फाइव देंगे, क्योंकि पांचवें कॉलम पे मेरी वैल्यू है, है ना। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा एंड पांचवा, तो पांचवें कॉलम पे मेरी वैल्यू है, कॉमा लगाया लास्ट में जीरो एग्जैक्ट match के लिए, ठीक है। और इस रेंज को क्या करेंगे, फ्रीज कर देंगे, है ना, क्योंकि अगर हम नीचे ड्रैग करेंगे तो हमारा क्या होगा, अरे भी नीचे की ओर शिफ्ट होगा। ये किया मैंने और दिस दिस, तो इतना करने के बाद आपने ये कर लिया, तो सारी वैल्यू जो वहाँ थी इस लुकअप वैल्यू की क्या हुआ, ये तो ये वाली जो मेरी लुकअप वैल्यू थी इसने गया इस एग्जाम्पल टू कॉमा वाले सीट में गया और यहाँ पे देखा, है ना, यहाँ पे देखा और इसके अगेंस्ट में हमें क्या चाहिए था, वैल्यू, क्योंकि हमें वैल्यू ही match करानी है और लेके आ गया, है ना। इसी तरह वन बाई वन सारे वैल्यू को लुकअप किया और उसके अगेंस्ट में हमारा वैल्यू लेके आ गया यहाँ पे। तो ये देखिए ये ये सेम है। तो इस तरह अगर आप वन बाई वन match कराएंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, दिस इक्वल टू दिस, तो ये आ गया ट्रू, डबल क्लिक कर दीजिए, सारा कुछ हो गया। अब यहाँ पे कर्सर रखिए और कंट्रोल शिफ्ट एल, तो फिल्टर अप्लाई हो गया और यहाँ पे आप क्या सेलेक्ट कर लेंगे, फॉल्स दिस. तो ये इतनी वैल्यू है जो match नहीं कर रही है, है ना, यानी ये जो वैल्यू है हमारा, है ना, तभी तो मेरा डेटा डिफरेंस आ रहा है इस डेटा से। यहाँ पे वैल्यू हमारी टोटल आप देखेंगे टोटल हमारा सात हज़ार सात सौ सात आ रहा था, वहाँ छः हज़ार समथिंग आ रहा था। क्यों आ रहा था, क्योंकि मेरा क्या है यहाँ पे वैल्यू देखिए कुछ दूसरी ही वैल्यू है यहाँ पे टाइप, है ना। तो इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट स्पेशल वैल्यू कर देंगे, ठीक है। इसको भी कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट स्पेशल ये वैल्यू है हमारा, ये वैल्यू कर देंगे। इसी तरह इसको भी कॉपी कर लेंगे, पेस्ट स्पेशल वैल्यू कर देंगे। वैल्यू इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर हम ऐसे करके कॉपी करेंगे तो फॉर्मूला पेस्ट हो जाएगा, तो यहाँ रिजल्ट दूसरा कुछ आ जाएगा। जैसे ये देखिए मैंने इस पर कॉपी किया, इसको कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट, तो देखिए फॉर्मूला आ गया, है ना। तो इसलिए हम क्या करें, कॉपी कर रहे हैं और अल्ट ई एस भी शॉर्टकट की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। तो ये मेरा हो गया। अब चलिए हम इसको डिलीट करते हैं।
अब नीचे आते देखिए सात हज़ार सात सौ सात यहाँ भी आ गया और यहाँ भी सात हज़ार सात सौ सात यहाँ भी आ गया। तो ये हमारी थी दूसरे टाइप से डेटा को match कराने का। तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपके पास आती है तो आपको इस तरह से डेटा match कराना है, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब चलिए नेक्स्ट टाइप का एग्जाम्पल देखते हैं। तो एग्जाम्पल थ्री वाले सीट में मेरा टोटल डेटा कितना है आप देखेंगे तो दो सौ इकतीस है, ठीक है। यहाँ पे कितना है मेरा टोटल डेटा देखेंगे, यहाँ पे मेरा दो सौ तैंतीस है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस वाले सीट के डेटा को एग्जाम्पल थ्री वाले सीट के डेटा को match कराना है एग्जाम्पल थ्री कॉमा वाले सीट से। तो यानी हमें ये वाली जो वैल्यू है छः हज़ार तीन सौ बासठ जो वैल्यू है मुझे यहाँ पे चाहिए, ठीक है। अगर मान लीजिए एग्जाम्पल थ्री कॉमा वाले सीट का डेटा आपको match कराना होता है एग्जाम्पल थ्री वाले सीट से, तो क्या करते हैं ये वाली वैल्यू मुझे यहाँ पे चाहिए होती, तो उसी के अकॉर्डिंग हम match कराते हैं ना। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे vlookup अप्लाई करते हैं, राइट। तो चलिए हम क्या करेंगे, इस डेटा को match कराना है मुझे, तो सबसे पहला मेरा काम क्या होगा, इस जो हमारी ये जो आईडी है, क्योंकि यहाँ पे डेटा जो हमारा देखिए दो सौ इकतीस है और यहाँ पे डेटा मेरा का कितना है दो सौ तैंतीस है, तो हम कहाँ पे vlookup सबसे पहले लगाएंगे, जहाँ हमारा डेटा ज़्यादा है। मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में। तो यहाँ पे चलिए हम vlookup लगाते हैं। अभी पेशेंस बनाए रखेगा, इसमें ट्विस्ट आने वाला है, है ना। इक्वल टू vlookup लिया, लुकअप वैल्यू मैंने इसे लिया, टेबल अरे हम जाएंगे एग्जाम्पल थ्री वाले पे और यहाँ पे इसको ऐसे पूरा सेलेक्ट कर लेंगे टेबल अरे, और एफ फोर प्रेस करके फ्रीज कर देंगे। अगर आप लैपटॉप यूज करते हैं तो फंक्शन की के साथ F four comma zero exact match के लिए ब्रैकेट बंद इंटर, ठीक है। सॉरी यहाँ मैंने कॉलम इंडेक्स नंबर नहीं डाला, कॉमा कॉलम इंडेक्स नंबर हम डाल देंगे फाइव, ठीक है, कॉमा जीरो एग्जैक्ट match के लिए। तो ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब मैंने इसको नीचे ड्रैग कर दिया, डबल क्लिक कर दीजिए। तो ये जो दो हमारा डेटा है आप देख रहे हैं, या तो आप फिल्टर यहाँ लगा लीजिए कंट्रोल शिफ्ट एल, और यहाँ पे क्या सेलेक्ट कर लेंगे आप, एन ए एरर को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये जो दो डेटा है मेरा वहाँ पे नहीं है, तो हम क्या करेंगे इसको कॉपी करेंगे पूरे को पूरे डेटा को, जाएंगे एग्जाम्पल थ्री पे, क्योंकि मुझे यहीं पे match कराना था, यही वाला डेटा match कराना था। अगर मुझे ये वाला डेटा match कराना होता, इस सीट के डेटा को match कराना होता एग्जाम्पल थ्री वाले सीट के डेटा पे, तो हम क्या करते, यहाँ पे तो मैंने vlookup लगाया, तो हम क्या करते इसको डिलीट कर देते हैं, है ना। अगर मुझे इससे कराना होता, क्योंकि मुझे यहाँ वाली जो वैल्यू है छः हज़ार एक सौ इकतीस मुझे यहाँ पे लानी होती, तो हम इस इन दोनों को डिलीट कर देते हैं, है ना, तभी मेरा दो सौ इकतीस यहाँ पे आता। तो अभी मेरा कंडीशन क्या है कि मुझे एग्जाम्पल थ्री वाले डेटा को match कराना है एग्जाम्पल थ्री कॉमा वाले सीट वाले डेटा से। तो यहाँ पे मेरा कितना था दो सौ इकतीस डेटा था, यहाँ पे मेरा दो सौ तैंतीस हो रहा था, तो इन दोनों को हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे दिस. तो ये मेरा हो गया दो सौ तैंतीस। चलिए अब हम यहाँ क्या करते हैं, सीक्वेंस नंबर को ठीक से जनरेट कर लेते हैं, दो सौ इकतीस है दो सौ तैंतीस। अभी हमारा रिजल्ट आया नहीं है, ध्यान से देखिएगा। अब हम इसको डिलीट कर देते हैं, इसका कोई काम नहीं है मेरा, ठीक है। हम क्या करते हैं डिलीट कर देते हैं या रहने देते हैं। अभी आप देखिए अब हमारी यहाँ वैल्यू छः हज़ार तीन सौ बासठ आ रही है और यहाँ पे वैल्यू क्या आ रही है, आइए सम करके देखते हैं। अल्ट के साथ मैंने इक्वल टू प्रेस किया सम के लिए छः हज़ार दो सौ पंद्रह, और यहाँ पे क्या आ रही है आप देखेंगे, यहाँ पे क्या आ रही है छः हज़ार तीन सौ बासठ और यहाँ पे क्या है छः हज़ार दो सौ पंद्रह।
तो अब हमारी कंडीशन क्या है, दो डेटा तो मेरा match कर गया, अब हमारी प्रॉब्लम क्या हो सकती है कि वैल्यू हमारी match ना कर रही हो। तो हम यहाँ पे भी vlookup लगा सकते हैं। मैंने आपको बताया इस कंडीशन में जब दोनों डेटा सेम हो, सिर्फ कोई वैल्यू match करानी हो तो क्या करें, कहीं भी आप vlookup लगा सकते हैं, है ना, चाहे यहाँ पे भी सीट वन में भी, चाहे सीट टू में भी। तो हमारा एग्जाम्पल थ्री मान लीजिए सीट वन है, example three comma sheet two है, तो हम यहाँ पे vlookup लगा ले सकते हैं। अभी जस्ट मैंने आपको यहाँ पे vlookup लगाया था पहले वाले में। अब चलिए हम आपको दूसरे में vlookup दिखाते हैं इसको कैसे match कराना है। या चलिए हम फिर से vlookup लगाते हैं। हमने करेंगे equal to vlookup, lookup value ये हो गई, और यहाँ पे जाएंगे थ्री पे टेबल अरे हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे पूरे को और इसको फंक्शन एफ फोर के साथ फ्रीज कर देंगे, कॉमा फाइव कॉमा ज़ीरो, ठीक है। तो ये मेरे पास वैल्यू आ गई, इतना आ गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मेरा काम क्या होगा, this equal to this true, इसको क्या करेंगे डबल क्लिक कर देंगे तो नीचे तक फिल हो जाएगा। फिर यहाँ कंट्रोल शिफ्ट एल फिल्टर के लिए, अब यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे फॉल्स। तो यानी ये जो वैल्यू है मेरी क्या है, डिफर कर रही है, यानी ये जो वैल्यू है मेरी वहाँ पे जो वैल्यू है, क्योंकि मैंने यहाँ पे लगाया है vlookup, तो यहाँ पे जब मैंने vlookup लगाया है एग्जाम्पल थ्री कॉमा वाले सीट में मैंने vlookup लगाया, तो यहाँ देखिए वहाँ जो वैल्यू है हमारी, ये एग्जाम्पल थ्री वाले सीट में जो वैल्यू है हमारी वो क्या है, वो मुझसे गलत टाइप हो गई है, है ना। तो हम क्या करेंगे, जस्ट ये वाली वैल्यू को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, है ना। इतना काम हमें करना होगा, ठीक है। तो इसमें हमको क्या करना होगा, या तो आप वन बाई वन फाइंड करके, अगर डेटा कम है तो फाइंड करके कर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पे vlookup लगा लेंगे तो ज़्यादा कंफर्ट होगा, ईजिली आप बगल में कॉपी पेस्ट कर देंगे, है ना। इतना कर सकते हैं आप। तो हम क्या करेंगे, अभी इस पे जाएंगे, यहाँ कंट्रोल एफ एग्जाम्पल के लिए समझा रहे हैं, डेटा छोटा है इसलिए हम वन बाई वन भी पेस्ट कर देंगे, ठीक है। कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है। फिर इसको कॉपी किया, इस आईडी को, कंट्रोल एफ, ठीक है। यहाँ पे अगर हम vlookup लगाते तो हमें क्या होता, फाइंड नहीं करना पड़ता, तो इसलिए हमने अभी आपको जो बताया वहाँ पे मैंने पहले में vlookup लगाया था, है ना। यहाँ पे आया, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इस वाली वैल्यू को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। फिर एग्जाम्पल थ्री, अब मेरे पास लास्ट ये वाला है, इस वाले को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ये कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो अभी आप देखिए यहाँ पे मेरा ट्रू ट्रू हो गया, यानी यहाँ जो मेरा डेटा है पूरा पूरी तरह से match कर गया है इस वाले सीट के डेटा से, ठीक है। तो देखते हैं, आइए फिल्टर हटाते हैं। तो अभी आप देखिए यहाँ पे छः हज़ार तीन सौ बासठ है और यहाँ पे भी देखिए छः हज़ार तीन सौ बासठ है, ठीक है। तो इस तरह match करा सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट टाइप के एग्जाम्पल को देखते हैं। अब हमारे पास यहाँ देखिए टोटल 231 डेटा यहाँ पे भी है और यहाँ पे हम जाएंगे तो यहाँ पे भी मेरे पास 231 डेटा है। वैल्यू 6131 है और वैल्यू यहाँ पे भी 6131 है।
तो अभी तो आपको लग रहा है सब कुछ सेम है, तो अभी तो आपको लग रहा है वैल्यू भी सेम है, नंबर ऑफ डेटा भी सेम है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है यहाँ पे हमसे गलती से कुछ और डेटा टाइप हो जाता है, वैल्यू सेम रहती है, और यहाँ पे क्या होगा इस वाले सीट में भी डेटा कुछ और रहेगा लेकिन वैल्यू सेम रहेगी, कभी-कभी होता है। तो इस टाइप की जब कंडीशन है, जैसे मान लीजिए मुझे दोनों सीट के डेटा को मैच कराना है, क्या दोनों सीट करेक्ट है कि नहीं, यहाँ दो सौ इकतीस डेटा दिख रहा है तो क्या सब आईडी सेम है कि नहीं, और यहाँ जो वैल्यू है सब कुछ सेम है कि नहीं, यानी दोनों सीट के डेटा को आपस में मैच कराना सब कुछ सेम होना चाहिए। तो क्या करेंगे, यहाँ आप vlookup लगा लीजिए, कहीं भी स्टार्टिंग में लगा सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लगाएंगे, लुकअप वैल्यू दिस हो गई, इस पे जाएंगे और यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट किया पूरा table array comma five comma zero, ठीक है। इस वाले रेंज को, अरे वाले रेंज को फ्रीज कर देंगे एफ फोर प्रेस करके, ब्रैकेट बंद और इंटर, ठीक है। तो पहले मैंने स्टार्टिंग में किया, स्टार्टिंग वाले सीट को मैच करा रहे हैं कि वो सारा डेटा, ये सारी जो डेटा है वहाँ पे है कि नहीं। तो ये देखिए ये मेरा क्या आ गया एन ए, ये वाला वैल्यू जो है मेरे पास, अगर हम यहाँ पे फिल्टर अप्लाई करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे सबसे नीचे वाले एन ए एरर को दिस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या ये दो जो दो डेटा है मेरा वहाँ पे मैच नहीं कर रहा, यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है ना, यहाँ पे नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे भी vlookup अप्लाई कर लेते हैं, उसके बाद बताते हैं आपको क्या करना है। यहाँ पे हम इक्वल टू करेंगे vlookup, ठीक है, लुकअप वैल्यू दिस हो गई, टेबल अरे क्या होगा मेरा दिस, इसको हम ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, कॉमा फाइव कॉमा ज़ीरो और इस वाले रेंज को फ्रीज कर देंगे, ठीक है, ब्रैकेट बंद इंटर। अब इसको डबल क्लिक, अब यहाँ पे भी सेलेक्ट कर लेंगे दिस, फिल्टर किया और ये सेलेक्ट कर लिया इसको, यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लिया, यानी ये जो दो डेटा है वहाँ पे नहीं है, इस वाले सीट में नहीं है, और यहाँ पे भी जो दो डेटा है उस वाले सीट में नहीं है। तो क्या कर सकते हैं इस कंडीशन में, बताता हूँ मैं आपको। ये, ये जो दो, ये जो दो डेटा है यहाँ पे भी इस वाले सीट में नहीं है, और इस वाले सीट में ये जो दो डेटा है इस वाले सीट में भी नहीं है। तो क्या करेंगे आप, आपको करना क्या है, दोनों सीट को आपस में मैच कराना है। तो आप क्या कर सकते हैं, इन दोनों को कॉपी करिए दिस, ठीक है, यहाँ पे आइए और क्या करेंगे, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए दिस, और इन दोनों को कॉपी करिए दिस, और यहाँ पे आइए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। तो क्या होगा, दोनों जगह मेरा इक्वल हो गया। क्या हुआ, दो डेटा मैंने यहाँ से ले जाके यहाँ पे पेस्ट किया और यहाँ से भी दो डेटा ले जाके यहाँ पे पेस्ट कर दिया, तो इक्वल इक्वल सारा कुछ हो गया। अब यहाँ पे फिल्टर हटाते हैं, सीक्वेंस क्या करते हैं इसको ठीक कर लेते हैं दिस, तो कितना हो गया 231 डेटा मेरा यहाँ पे हो गया। इसको यहाँ पे डिलीट कर देते हैं ऐसे दिस, टोटल हो गया हमारा 233 डेटा यहाँ पे भी हो गया। और यहाँ पे क्या करते हैं, फिल्टर हटाते हैं, इसका भी सीक्वेंस नीचे आते हैं, पहले इसको भी यहाँ डिलीट कर देते हैं, और यहाँ भी मेरा हो गया दो सौ तैंतीस डेटा, ठीक है। इसको सम करके देखते हैं, छः हज़ार एक सौ बासठ यहाँ पे भी आ रहा है और इसको भी सम करके देखते हैं, छः हज़ार एक सौ बासठ यहाँ पे भी आ रहा है। यानी अब ये जो मेरा डेटा है, दोनों सीट का डेटा आपस में इक्वल पूरी तरह से match है। तो आशा है मैंने आपको सारे एग्जाम्पल कवर कर दिए। अगर आपने इसकी प्रैक्टिस कर ली अच्छे से, सारे एग्जाम्पल की प्रैक्टिस अच्छे से कर ली, तो किसी भी टाइप का डेटा हो आप इजीली 2 मिनट में match करा सकते हैं। आशा है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक आप लोग नहीं करते, हमारी मेहनत असफल हो जाती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।